हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है targetpur में। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे MS EXCEL। इससे पहले हम लोग पढ़ चुके हैं एम एस वर्ड। क्या पढ़ चुके हैं? एम एस वर्ड पढ़ चुके हैं और आज पढ़ेंगे एम एस EXCEL। यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करना नहीं भूलें। साथ ही अभी तक आप लोग targetpur का एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप तो प्ले स्टोर में जाकर टारगेटपुर एप्लीकेशन डाउनलोड करके computer भाषा का नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, झारखंड जीके का नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही खोरठा का क्लास और टेस्ट सीरीज भी परचेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इससे पहले हम लोग पढ़े थे M S Word. M S Word क्या है? एम एस वर्ड एक प्रकार का वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। क्या है? Word processing software. लेकिन हम लोग को पढ़ना है EXCEL, syllabus में EXCEL दिया है, तो EXCEL क्या है ध्यान से समझ। हम लोग यहाँ पर दो एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे कि एम एस EXCEL का क्या फंक्शन है, क्या काम है। ध्यान से समझिए। मान लीजिए यहाँ पर कोई फैक्ट्री है और इस फैक्ट्री में हज़ार वर्कर काम करता है, इस फैक्ट्री में हज़ार मजदूर काम करता है। तो फैक्ट्री के मालिक के पास इतना बड़ा माइंड नहीं है, माइंड में इतना स्पेस नहीं है कि हज़ारों मजदूर का इसमें डाटा संग्रह हो सके। इसके लिए फैक्ट्री का मालिक क्या करता है, एक डायरी रखता है। इस डायरी में सभी वर्कर का नाम लिखा हुआ है, किस दिन आया, किस दिन एब्सेंट किया, सारा इसमें डाटा उपलब्ध है और इसी के अकॉर्डिंग इन मजदूरों को पेमेंट दिया जाता है। लेकिन ये हुआ मैनुअल काम। अब हम लोग दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं। मान लीजिए यहाँ पर कोई स्कूल है और इस स्कूल में क्लास टेंथ में, इस स्कूल के क्लास टेंथ में एक हज़ार विद्यार्थी है, एक हज़ार स्टूडेंट है। तो जब एग्ज़ाम होता है तो हज़ारों स्टूडेंट का मार्कशीट निकाला जाता है कि हिंदी में कितना आया, मैथ में कितना आया, उसके बाद साइंस में, सोशल साइंस में कितना मार्क्स आया। तो कॉपी जो होता है डायरी में मेंटेन किया जाता है हर एक स्टूडेंट का। दोनों एग्जाम्पल में अभी आप लोग क्या देखें कि जो भी काम हो रहा है, जो, जो भी डाटा अरेंज का काम हो रहा है, एक कॉपी में हो रहा है, एक डायरी में हो रहा है, एक पेज में हो रहा है। लेकिन यही काम आपको बोले कि computer में कीजिए, तो computer में करने के लिए एक स्पेशल सॉफ्टवेयर आता है जिसका नाम है एम एस EXCEL। क्या है? M S EXCEL। यहीं पर एम एस EXCEL में डाटा को अरेंज किया जाता है, कैलकुलेशन किया जाता है और फाइनल डिसीजन पर पहुंचा जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि एम एस EXCEL में क्या करते हैं, डाटा को अरेंज करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं और फाइनल नतीजे पर पहुंचते हैं। देखिए, जिस प्रकार से हम लोग एम एस वर्ड में पढ़े थे कि सबसे ऊपर, सबसे ऊपर जहाँ पर बुक वन लिखा है, देखिए सबसे ऊपर क्या लिखा है, बुक वन माइक्रोसॉफ्ट EXCEL। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं टाइटल बार। समझिएगा क्या कहते हैं, टाइटल बार। सबसे नीचे क्या कहते हैं, टास्क बार। टास्क बार से जस्ट ऊपर क्या कहते हैं, स्टेटस बार। सब कुछ पढ़ा चुके हैं एम एस वर्ड में, यहाँ पर रिवीजन करा दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पर एक वाइट पट्टी है, इस पट्टी को क्या कहते हैं, स्क्रॉल बार। याद रखिएगा क्या कहते हैं, स्क्रॉल बार कहते हैं। साथ ही एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर देखिए एफ एक्स लिखा है, देखिए एफ एक्स लिखा है तो एफ एक्स वाले को कहते हैं हम लोग फार्मूला बार। इसको क्या कहते हैं? फार्मूला बार। वाइट कलर में जो है पट्टी है इसको कहते हैं फार्मूला बार। ध्यान से समझिए, इसको क्या कहते हैं? फार्मूला बार। और यहाँ पर देखिए जो मेन्यू है, इंसर्ट है, लेआउट, पेज लेआउट है, फार्मूला जो लिखा है इसको हम लोग कहते हैं, देखिए ध्यान से देखिए, इसको हम लोग क्या कहते हैं? मेन्यू बार कहते हैं। क्या कहते हैं? मेन्यू बार। देखिए जहाँ होम लिखा है, इंसर्ट लिखा है, page layout, formula, data, review, view, इसको क्या कहते हैं? इसको मेन्यू बार कहते हैं। तो ध्यान से समझ गए आप लोग। सबसे नीचे टास्क, टास्क से ऊपर स्टेटस, सबसे ऊपर टाइटल, इसको, इसको कहते हैं क्या? स्क्रॉल बार। और यहाँ पर एफ एक्स जो लिखा है इस वाइट पट्टी को क्या कहते हैं? Formula bar. M S Excel में जहाँ वर्क होता है, देखिए वर्क इसी में होता है, इसमें वर्क होता है, तो इसको कहते हैं स्प्रेडशीट। क्या कहते हैं? स्प्रेडशीट कहते हैं। ध्यान से समझिए, इसको क्या कहते हैं? स्प्रेडशीट। एक और नाम है वर्कशीट। क्या नाम है? वर्कशीट। तो समझ गए कि एम एस एक्सेल में जहाँ काम होता है इस एरिया को, इस एरिया को कहते हैं वर्कशीट या तो स्प्रेडशीट। अब आप लोग देखिए यहाँ पर ये A B C D E F लिखा है, तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कॉलम। याद रखिएगा क्या कहते हैं? कॉलम कहते हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा है वन टू थ्री लिखा हुआ है, नंबर लिखा हुआ है, तो नंबर लिखा हुआ है इसको कहते हैं रो। क्या कहते हैं? रो कहते हैं। और जो खड़ा लाइन है इसको क्या कहते हैं? कॉलम कहते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऊर्ध्वाधर लाइन को क्या कहते हैं, तो कॉलम कहते हैं। और जो one two three four five जो इस तरह है पट लाइन, इसको क्या कहते हैं? इसको रो कहते हैं। ध्यान से समझिए क्या कहते हैं? रो कहते हैं। आगे हम लोग समझते हैं। देखिए मान लीजिए यहाँ पर इस बॉक्स में, देखिए इस बॉक्स में ध्यान से समझिए, जहाँ पर रेड किए इसमें हम लोग हैं, तो इस बॉक्स का क्या नाम हो जाएगा? यदि पूछेगा इस बॉक्स का क्या नाम है, तो याद रखिएगा पहले कॉलम का नाम, उसके बाद देखिए रो का नाम, तो जी, जी एट हो जाएगा। देखिए जी एट हो जाएगा। यदि हम लोग यहाँ पर है, देखिए जहाँ पर रेड किए, जहाँ पर एक सेकेंड देखिए, यदि हम लोग यहाँ पर है तो इसको क्या कहेंगे? देखिए यहाँ पर आई है तो आई, और उसके बाद देखिए आई कहाँ गया? इलेवन में गया, तो इसका नाम हो जाएगा आई इलेवन। समझ गए। अब देखिए जो रेक्टेंगल दिख रहा है, देखिए इस तरह करके है ना, देखिए ध्यान से, जो रेक्टेंगल यहाँ पर दिख रहा है, जो रेक्टेंगल दिख रहा है इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं सेल। याद रखिएगा क्या कहते हैं? सेल कहते हैं। सेल मतलब बैटरी नहीं और कोशिका वाला सेल नहीं, यहाँ पर एक अलग सेल है। तो याद रखिएगा जो कटिंग किया गया जो रेक्टेंगल में है तो इसको कहते हैं सेल। मान लीजिए यहाँ पर हम अभी कहाँ हैं, अभी देखिए अभी यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर है, तो आई टेन में है, कहाँ है? आई टेन में है, तो इसका नाम हो गया आई टेन। क्या हो गया? आई टेन। तो अभी हम लोग इस सेल में है, कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पर देखिए नेम बॉक्स में, नेम बॉक्स में क्या लिखा है, ए वन लिखा है। यदि हम लोग आई टेन में रहेंगे, जब हम लोग computer में देखेंगे आई टेन में रहेंगे तो यहाँ पर आई टेन लिखा होता है। लेकिन यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ ए वन। क्यों? क्योंकि मेरा जो कर्सर है पहले से जो फोटो यहाँ पर लगा हुआ है, जो पिक लगा हुआ है जिस पर हम वीडियो बना रहे हैं, यहाँ पर देखिए ए वन है। कर्सर मेरा कहाँ है, ए वन है, इसलिए यहाँ पर ए वन लिखा है। यदि हम कर्सर को आई टेन में ले जाएंगे तो नेम बॉक्स में आई टेन आ जाएगा। और इसको क्या कहते हैं, एक्टिव सेल। जो यहाँ पर दिखाएगा, जो यहाँ पर दिखाएगा नेम बॉक्स में दिखाएगा, उसको कहते हैं एक्टिव सेल। याद रखिएगा, मान लीजिए यहाँ पर है तो एल, एल किस में, एल एट में है। क्या है, एल एट में है। ध्यान से देखिए एल एट में है तो एल एट, तो यहाँ पर नेम बॉक्स में, यहाँ पर देखिए इस नेम बॉक्स में एल एट आ जाएगा, तो इसको कहते हैं एक्टिव सेल। क्या कहते हैं, एक्टिव सेल कहते हैं। अब देखिए एम एस EXCEL का एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन है कि एम एस EXCEL में फार्मूला का शुरुआत किससे होता है। फार्मूला का शुरुआत किससे होता है? आप लोग सोचिएगा फार्मूला क्या होता है, तो ध्यान से समझिए। मान लीजिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच इस तरह करके लिखा हुआ है और लास्ट में हमको यहाँ जोड़ना है। तो जोड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो कॉपी कलम में डायरेक्ट वन टू थ्री फोर five सबको ऐड कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर जोड़ने के लिए कोई फार्मूला आता है और फार्मूला का शुरुआत इक्वल टू से होता है। किससे होता है, इक्वल टू से होता है। ध्यान से समझिए किससे होता है, इक्वल टू, बराबर से इसका फार्मूला का शुरुआत होता है। तो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लेता है कि एम एस EXCEL में फार्मूला का शुरुआत किससे होता है, तो इक्वल टू से होता है, बराबर साइन से इसका फार्मूला का शुरुआत होता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए ये वन है तो क्या लिखेंगे, इक्वल टू ये वन, क्या लिखेंगे, ये वन। देखिए मान लीजिए इस इतना जोड़ना है तो ये वन से जोड़ना है ये पंद्रह तक, ये वन से ये पंद्रह तक जोड़ना है, तो हम लोग लिखेंगे इक्वल टू ये वन ये पंद्रह, यहाँ तक जोड़ना है। जब इसको इंटर करेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा, जब इसे लिखकर इंटर करेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा। अब देखिए एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि एम एस EXCEL का लेटेस्ट वर्जन कौन है, तो याद रखिएगा दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह का जो वर्जन है लेटेस्ट वर्जन है। अब देखिए दो हज़ार सोलह में एक और एक दो हज़ार तीन, यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। पूछेगा कि दो हज़ार सोलह में कितना रो था, दो हज़ार सोलह का जो EXCEL था उसमें कितना रो और कितना कॉलम था। तो रो यदि पूछे तो दस लाख, याद रखिएगा दो हज़ार सोलह में रो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, यदि रो पूछे तो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। यदि कॉलम पूछे दो हज़ार सोलह में, यदि कॉलम पूछे तो कॉलम है सोलह हज़ार सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी। ध्यान से क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग याद रखिएगा। यदि दो हज़ार सोलह का वर्जन में पूछे कि टोटल नंबर ऑफ रो, तो रो है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। यदि कॉलम पूछे तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी। अभी हम लोग देखें दो हज़ार सोलह, अब हम लोग देखते हैं दो हज़ार तीन में। देखिए यदि दो हज़ार तीन वाला पूछे दो हज़ार तीन में, तो दो हज़ार तीन में जो रो है पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, याद रखिएगा जो रो है पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, लेकिन कॉलम पूछे तो दो सौ छप्पन कॉलम, याद रखिएगा 2003 का वर्जन है, कॉलम दो दो सौ छप्पन और रो है पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि एम एस EXCEL का जो पहला सेल है उसका क्या नाम है। तो पहला सेल आप लोग देख रहे हैं ये है, ये वन, क्या नाम है, ये वन। सेल किसको कहते हैं अभी बताएं, जो रो और कॉलम से बना है, तो रो और कॉलम जो रेक्टेंगल आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर, इसको सेल कहते हैं। आगे हम लोग देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर नज़र आ रहा होगा सीट वन, सीट टू और sheet three. By default three sheet मिलता है। यदि पूछे क्वेश्चन कि एम एस EXCEL में बाय डिफ़ॉल्ट कितना सीट मिलता है, तो थ्री सीट मिलता है, यानी कि तीन सीट यहाँ पर पहले से दिया रहता है बाय डिफ़ॉल्ट। यदि आपको ऐड करना है तो फिर से देखिए ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर एक अलग ऑप्शन दिया है, ऐड कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट पहले से कितना रहता है, तीन सीट रहता है। अब देखिए एक बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि एम एस EXCEL का एक्सटेंशन क्या है, एम एस EXCEL का एक्सटेंशन क्या है। तो एक्सटेंशन क्या है, तो dot X L S X, क्या है, dot X L S X. 2007 के बाद से हो गया। 2007 से पहले पूछे तो एक्स एल एस क्या था, 2007 से पहले एक्स एल एस और 2007 के बाद से X L S X. Extension है, एक्सटेंशन जरूर पूछा जाता है। M S Word, PowerPoint, Excel सबका एक्सटेंशन आप सभी को याद रखना है। एक और क्वेश्चन देखिए, यदि क्वेश्चन पूछे कि एम एस EXCEL को सेव करना है तो बाय डिफ़ॉल्ट किस नेम से सेव होता है, तो बाय डिफ़ॉल्ट बुक वन, याद रखिएगा क्या होता है, बुक वन। यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर में लिखा है बुक वन, तो बाय डिफ़ॉल्ट बुक वन के नाम से सेव होता है। यदि इस पेज को सेव करना है, इस विंडो को सेव करना है तो क्या आएगा, बुक वन लिखा हुआ आएगा और लास्ट में क्या जुड़ जाएगा, एक्स एल एस एक्स, क्योंकि इसका एक्सटेंशन है वो तो जुड़ेगा ही। तो याद रखिएगा कि एम एस EXCEL में जो भी यहाँ पर वर्क किया है इसको सेव करना है तो बाय डिफ़ॉल्ट किस नेम से सेव होता है, बुक वन के नेम से सेव होता है। आगे हम लोग देखते हैं। अब देखिए जिस प्रकार से हम लोग एम एस वर्ड में शॉर्टकट की पढ़ें उसी प्रकार एम एस EXCEL में भी शॉर्टकट की है, लेकिन इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करना नहीं भूलें।